आईपियल 2024 गुजरत के खिलाप तहल का मचाने के लिए मॉंबा इंडियन की शांदर प्लेंग 11 का हेलां इन नए खिलाड़े को भी मौका मिलना तै और टीम में बड़े बदलाव भी हो चुके है बताएं कि इस वीडियो में उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्प्राइब करना बिल्कुल ना भूले चलो वीडियो शुरू करते हैं इंडियन प्रेमिर लिग के 17 वे सिजन का बिगुल बच चुका है आयोपील दोजर चुईस का पहला मैश शुक्रवार को 22 मार्श से खिला जाएगा हाला कि इससे पहले मॉंबई इंडियन्स के लिए एक बुरी खबर सामने आई है रिपोर्ट के मताबिक मिस्टर 360 डिगरी के नाम से महशुर सूरे कुमार यादो 24 मार्श को गुजरा टेटन्स के खिलाब मैश के लिए उपलब्द नहीं है ऐसे में जाने है सूरे के बीना मॉंबई की प्लेइंग 11 कैसी हो सकती है अगर सूरे कुमार यादो पहले मैश में नहीं कहलते है तो फिर कप्तान हर्दिक पांडय चार नमबर पर बल्लेबाजी कर सकते है हर्दिक पिछले दो सिजन में गुजरा टेटन्स के लिए अधिकतर चार नमबर पर ही बैटिंग करते थे गुजरात में हर्दिक बल्लेबाजी की मुखक करड़ी थे अगर सूरिया नहीं उपलब्द होते तो फिर पांडय मुंबर के लिए भी उसी भूमिका में देख सकते है वही नहाल वडेरा को अंतिम गेरा में जगह मिलने वाली है सभी समिकर्णों को देखे तो अगर सूरी कुमार यादों नहीं खेलते है एसे होने वाली है मंबई इंडिन्स की गुच्राट टैटन्स के खिलाब फाइनल प्लेंग इलवन अगर प्लेंग इलवन की बात करे तो रोही चर्मा और विकेट की पर बल्लेबाज इशान की शान पारी की शुरुवात करने वाले है वही तीन नमबर पर तिलक वर्मा का खेलना तय है एसे में टॉप ओडर में कोई बदलाव की उम्मीद नहीं है हाला कि कप्तान हार्दिक पांडे चार नमबर पर खेलने वाले है इसके बाद पाश नमबर पर नेहाल वडेरा और चे नमबर पर अफगान के सुपरस्टार मौमद नमबी खेलने वाले है नमबी के प्लेइंग लेवन में रहने से बल्लेबाजी को गहराई मिलेगी वही स्पीन गेन बाजी भी कापी मजबूत हो जाएगी फिर टीम डेविड एक्षेन में दिख सकते है डेविड और नमबी मेश फिनिशर की भूमी का अधा कर सकते है वही अनुब हुई प्यूज चावला मुक्की स्पिनर होने वाले है तेस गेन बाजी की बात करे तो जस्पित बूमरा और आकाश मदुवाल के साथ बलिंगा के कलोन खह जाने वाले निवार तुशारा को एक्षेन में दिखने वाले है तो एक बर फिर से फायंदल प्लेइंग इलोन बता देता हूँ आपकी इस पर क्या रहा है हमें कमेंट में ज़रूर बताएरो एसी वीडियो के लिए हमेरे चैनल को सस्प्रेब करना बिल्कुल न भूलेगे